तो आज मैं आप लोगों के 8 नंबर बिल्कुल पक्के करवाने वाला हूं। आप लोग इस प्रकार के क्वेश्चन कर तो लेते ही होंगे, मुझे ये पूरा भरोसा है कि आप लोग ये क्वेश्चन कर ही लेते होंगे, लेकिन इस क्वेश्चन को करने में अक्सर गलतियां हो जाती हैं। भाई ये क्वेश्चन होता तो बहुत सरल है, इस क्वेश्चन को बहुत बच्चे हल्के में ले लेते हैं और एक्चुअल में इसे हल्के में लेना लेना भी चाहिए क्योंकि बहुत इजी क्वेश्चन होता है, लेकिन 8 नंबर में आता है। आप करेंगे क्या, दिक्कत यह है कि एक बार अक्सर बहुत सारे बच्चों का एक बार में आंसर इसका सटीक नहीं निकलता है। आखिर वो कहां पर गलतियां करते हैं और कहां पर सुधार करने की आवश्यकता है, कहां पर ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है, मैं आपको बताऊंगा। इसका मैं सारा का सारा प्रोसेस तो बताऊंगा है कि आखिर इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, लेकिन साथ ही साथ में हम आपको वो पॉइंट्स बताने वाले हैं जो जहां पर आप लोग ज्यादा गलतियां करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ठीक है। अगर आप वहां पर ध्यान दे लेंगे तो आपसे गलतियां नहीं होंगी और ये बहुत एक तरीके से हम कह सकते हैं कि गारंटी होती है इस प्रकार के क्वेश्चन को आने की, बोर्ड एग्जाम में आएगा ही आएगा और 8 नंबर में आएगा, ठीक है। तो 8 नंबर का क्वेश्चन आपके सामने इस प्रकार का दिया रहेगा, आपको सॉल्व करना है। एग्जैक्ट ये क्वेश्चन नहीं हो सकता है, लेकिन कुछ नंबर्स चेंज होंगे बस, और कुछ नहीं है। आराम से आप कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को मैं पूरे आपको विस्तार से समझाने वाला हूं और इसके बाद में 4-5 क्वेश्चन मैं आपको दूंगा, अगर आप उनकी प्रैक्टिस कर लेंगे तो 8 नंबर आपसे कोई नहीं छीन सकता, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, इक्वेशन दिया गया है, 3 इक्वेशन यहां पर दी गई हैं, ठीक है। Three x minus two y plus three z equal to eight है, इसके बाद में two x plus y minus z equal to one है, four x minus three y plus two z equal to four है, ठीक है। तो ये 3 इक्वेशन है और इनको बताया गया है कि इनको किस विधि से ज्ञात हल करना है, आव्यूह विधि से इन तीनों इक्वेशंस को सॉल्व करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर, ये जो क्वेश्चन है वो 8 नंबर में आता है और हर एग्जाम में, ये मतलब कहने का ये हर पेपर में आपको इस प्रकार का क्वेश्चन मिल ही जाएगा। आप अनसॉल्व उठा के देख लीजिए या फिर आपका जो 4 तारीख को पेपर है उसमें भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो देखते हैं सबसे पहले क्या करना होता है। सबसे पहले आपको एक आव्यूह बनाना होता है। उस आव्यूह का नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, यहां पर हम ए देते हैं, नॉर्मली ए ही देते हैं सभी, ठीक है। तो ए एक आव्यूह बनाना होता है और आव्यूह कैसे बनाना होता है, तो एक्स वाई जेड के जो गुणांक होते हैं वो यहाँ पर लिख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा एक्स का गुणांक 3 है पहले इक्वेशन में, दूसरे वाले में वाई का गुणांक माइनस दो है और इसमें है 3, ठीक है, जेड का गुणांक। इसी प्रकार इसका एक्स का गुणांक 2, इसका वाई का गुणांक 1 और जेड का गुणांक माइनस एक, ठीक है। 4 ये हो गया, माइनस तीन ये हो गया और 2 ये हो गया। आपको क्या करना है, चिन्हों पर विशेष ध्यान देना है, आप चिन्ह गलत ना लें। अगर जेड है तो जेड माइनस का है तो माइनस वन लेंगे, केवल वन नहीं लेंगे, ठीक है। तो एक आव्यूह ए आपके सामने हो गया, साथ ही साथ में एक एक्स आव्यूह हम बनाते हैं। एक्स आव्यूह मतलब है कि एक्स वाई जेड का एक आव्यूह बना लेते हैं जो कि स्तंभ के रूप में होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक्स आव्यूह एक्स वाई जेड, इसको हम नॉर्मली ऐसे ही हर क्वेश्चन में एक्स आव्यूह हमारा यही रहेगा। इसके बाद में अगर हम बात करें एक आव्यूह तीसरा, जो दूसरा आव्यूह होगा ये है बी आव्यूह, जो इनके बराबर में जो वैल्यू दिए होते हैं ये वाले हो जाएंगे एट वन और इसका है फोर, ठीक है। तो इस तरह से हमने तीन आव्यूह बनाए हैं, एक आव्यूह ए जो इनके गुणांकों से बनाया है, एक आव्यूह एक्स जो एक्स वाई जेड है, ठीक है, और एक आव्यूह बी जो इनके बराबर में वैल्यू दे रहेंगे, ठीक है। इसके बाद में आपको करना क्या होता है, आपको एक्स के वैल्यू फाइंड आउट करना है, मतलब एक्स वाई जेड का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो ऐसे सिचुएशन में आप क्या कर सकते हैं, आपके सामने एक देखिए आप कह सकते हैं कि ये ए है हमारा और ये एक्स है, तो ए एक्स इक्वल टू बराबर में होता है हमारा बी, क्योंकि ये x है, ए एक्स, ए एक्स इधर होते हैं और बी उधर होता है, यही हमने बनाए हैं, ए और एक्स मल्टीप्लाई में होते हैं और बी दूसरी तरफ होता है। A X equal to B आपके सामने फॉर्मूला होता है, और इसी से अगर आपको एक्स का वैल्यू फाइंड आउट करना है तो एक्स इक्वल टू ए उधर जाएगा तो ए इनवर्स बी हो जाएगा, ठीक है। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, अगर हमें x का वैल्यू फाइंड आउट करना है तो बच्चा सबसे पहले आपको a इनवर्स फाइंड आउट करना पड़ेगा। अब a इनवर्स कैसे निकालते हैं इसका प्रोसेस आपको पता होना चाहिए, मैं आपको समझा रहा हूं। यहीं पर आपको ध्यान देना है कि आपको क्या करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आव्यूह ए आपके पास है, आव्यूह ए का मैग्नीट्यूड निकालिए, आप इसका मॉडुलस निकालिए, तो हम लोग निकालते हैं, आपको पता होगा कैसे निकाला जाता है। ए का मैग्नीट्यूड निकालना है, मॉडुलस ए क्या हो जाएगा, थ्री को हम बंद कर देंगे, जब थ्री को बंद करते हैं मतलब पहली पंक्ति और पहला कॉलम, मतलब सॉरी पहली पंक्ति और पहला स्तंभ बंद कर देंगे तो इनका इनका मल्टीप्लाई होगा, टू वन जा टू और माइनस बीच में रहता है, तीन एकम तीन, माइनस माइनस प्लस का तीन होगा और यहाँ पर ऑलरेडी माइनस होता है तो ये वहां पर माइनस का ही तीन रहेगा, ठीक है। ये आपको बात याद रखना है, जो भी यहाँ चिन्ह बनेगा माइनस यहाँ पर पहले से रहना है और उसका गुणा करके यहाँ पर लिखना है, ठीक है। जैसे याद रखिएगा तीन हो चुका था, इसके बाद हम माइनस दो लेंगे, माइनस दो लेंगे तो बीच वाला निशान हमेशा हम बदल करके लेते हैं, तो माइनस दो है तो प्लस का दो लीजिएगा आप यहाँ पर, ठीक है। अब इस वाले स्तंभ को और पहले वाली पंक्ति को बंद कर दीजिए, ये इनकी इनकी गुणा होगी और फिर इनकी इनकी गुणा होगी। याद रखना है आपको सबसे पहले इस तरह से गुणा करना है, फिर इस तरह से गुणा करना है। दो दुना चार यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर माइनस ऑलरेडी आप लगा देंगे, ठीक है। फिर चार एक कम चार होगा, माइनस का चार होगा और माइनस का चार अगर है तो यहाँ पर आकर के वो प्लस का चार बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद में तीन हमने ले लिया था, फिर माइनस दो लिया था तो यहाँ बीच वाला निशान बदल करके लिया जाता है। अब ये वाला लेना है प्लस का तीन और प्लस का तीन लेंगे तो तीसरा स्तंभ और पहली पंक्ति बंद होगी, इनका इनका मल्टीप्लाई दो और माइनस तीन का मल्टीप्लाई माइनस छः बीच में माइनस ऑलरेडी रहता ही रहता है, चार और एक का मल्टीप्लाई चार होगा और चार एक कम चार प्लस का चार होना यहाँ, और यहाँ पर माइनस पहले से ही था तो माइनस तो रहेगा ही, माइनस का चार, ठीक है। इस तरह से इसके बाद में इनको हम सॉल्व कर लेंगे तो magnitude of A equal to क्या निकल के आएगा, यहाँ पर लिख सकते हैं थ्री, टू से थ्री माइनस होगा minus one plus two into में फोर और फोर ऐड होगा तो एट हो जाएगा, प्लस का थ्री और सिक्स और माइनस फोर ऐड होगा तो माइनस का टेन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, माइनस का टेन हो जाएगा। इसके बाद में magnitude of A equal to क्या हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री माइनस का थ्री हो जाएगा, एट एट टू जा सिक्सटीन हो जाएगा और माइनस टेन थ्री जा कितना हो जाएगा, थर्टी हो जाएगा। तो माइनस का कितना हो गया भाई, तो माइनस का थ्री है, माइनस का थर्टी है तो माइनस का थर्टी थ्री हो जाएगा और प्लस में सिक्सटीन, तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, ए इक्वल टू थर्टी थ्री से सिक्सटीन माइनस कर दोगे तो कितना बचेगा, सेवनटीन बचेगा, वो भी माइनस में सेवनटीन, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड ऑफ ए मतलब ए का जो वैल्यू निकल के आया है, ए का जो मॉडुलस निकल के आया है वो क्या निकला है, माइनस सत्रह। अगर आपको मैं और साथ ही में बात बता दूं, अगर ए का मैग्नीट्यूड अगर जीरो आ जाए, मतलब ए का मॉडुलस अगर हमारा जीरो आ जाता है तो ऐसी स्थिति में आप उसका इनवर्स नहीं निकाल सकते, मतलब ऐसे आव्यूहों का प्रतिलोम मतलब इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जीरो नहीं आया है, इसका मतलब है इसका इनवर्स होगा। अब इनवर्स अगर आपको निकालना है तो ए इनवर्स निकालने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, इनके सहखंडजों का आव्यूह बनाना होगा, ठीक है। तो इनके सहखंडज लिखेंगे, सहखंडज कैसे लिखेंगे तो ध्यान से देखिएगा। सहखंडज, सहखंडज क्या क्या होंगे, सबसे पहले A one one, A one one, A one two, A one three, फिर A two one, two two, two three, three one, three two, three three, ठीक है, इस तरह से। सो ए वन वन का मतलब है पहली पंक्ति और पहला स्तंभ आप बंद कर दीजिए, इनके बाद में जो बचेगा उसका क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, टू वन जा टू, टू वन जा टू, ठीक है, और थ्री वन जा थ्री, बीच में माइनस रहेगा हमेशा, थ्री वन जा थ्री, तो माइनस का आ, माइनस का ही थ्री रहेगा क्योंकि यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना बचेगा आपके पास, माइनस का वन। लेकिन याद रखिएगा अगर हम ये जो वन और वन किया है, वन वन लिया है, तो वन वन को ऐड करने पर ऐड करने पर अगर कोई सम संख्या आती है तो याद रखिएगा उसका चिन्ह नहीं बदलना है, और अगर विषम संख्या आती है तो चिन्ह बदल देना है। कहने का मतलब है अगर वन वन को ऐड करेंगे तो टू आएगा और टू एक सम संख्या है इसलिए इसका जो चिन्ह आया है वही रहेगा। लेकिन अगर हम बात करें ए वन टू वन वन के बाद वन टू आएगा और वन टू को ऐड करने के बाद थ्री आ जाएगा, वन और टू को ऐड करोगे थ्री आएगा, तो थ्री जब आएगा तो ये विषम संख्या है और विषम संख्या थ्री होती है इसलिए इसका चिन्ह बदल देंगे जो भी आएगा, ठीक है। अब करते हैं इसका मतलब पहली पंक्ति और दूसरा स्तंभ बंद करिए, पहली पंक्ति और दूसरा स्तंभ बंद करेंगे, टू टू जा फोर हो जाएगा भाई, ठीक है, माइनस लगाएंगे, फोर वन जा फोर हो जाएगा, माइनस का तो प्लस का यहाँ पर फोर हो जाएगा। अब ये बन जाएगा माइनस का एट। अगर हम ये माइनस ना लगाए होते तो प्लस का एट आता, लेकिन यहाँ पर हमने क्या बताया है, चिन्ह बदल जाएगा। क्यों बदल जाएगा? क्योंकि वन और टू जोड़ने से थ्री आता है, थ्री एक विषम संख्या है इसलिए बदल जाएगा, ठीक है। अब हम अगर बात करें तो वन वन हो गया, वन टू हो गया, इसके बाद में वन थ्री लिया जाता है। तो वन थ्री, वन थ्री में ध्यान से देखिए, वन और थ्री को ऐड करेंगे तो फोर आएगा, और फोर जो होता है एक सम संख्या है, इसलिए इसका चिन्ह नहीं बदलेगा, जैसा आएगा वैसे रहेगा। वन थ्री का मतलब है पहली पंक्ति और तीसरा स्तंभ, ऐसी स्थिति में इनका इनका मल्टीप्लाई माइनस का सिक्स हो जाएगा और फिर इनका इनका मल्टीप्लाई माइनस का फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये माइनस का टेन हो जाएगा, ऐसे रखेंगे। इसके बाद में वन का मतलब पहली पंक्ति का तीनों स्तंभ स्तंभों के साथ कर चुके हैं। अब दूसरी पंक्ति लेना है, one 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 two one three हो चुका है। अब टू वन टू वन करेंगे तो मतलब है टू और वन को ऐड करेंगे थ्री, और थ्री एक विषम संख्या है इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस हम पहले से ही लगा देते हैं, ठीक है। तो टू और वन मतलब दूसरी पंक्ति और पहला स्तंभ बंद करेंगे तो दो दूना चार माइनस का चार होगा और बीच में माइनस तीन तीन नौ माइनस के नौ और यहाँ पर आकर के प्लस नौ, तो यहाँ पर माइनस का पाँच बच जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार ए टू टू करेंगे तो जब टू दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ बंद करेंगे तो दो तिया छः और चार तिया बारह, मतलब छः माइनस बारह इक्वल टू माइनस का सिक्स। इसमें चिन्ह हमने माइनस बाहर नहीं लगाया, क्यों? क्योंकि टू टू ऐड करने पर फोर होता है, फोर सम संख्या है, ठीक है। इसी प्रकार टू थ्री की बात करें तो टू थ्री की जब बात करेंगे तो यहाँ पर माइनस हमें लगाना होगा और इसके बाद में टू मतलब दूसरी पंक्ति और तीसरा स्तंभ बंद करेंगे, तीन तिया नौ, चार दूनी आठ, तो माइनस का नौ और प्लस का आठ यहाँ पर हो जाएगा, तो ये वन हो जाएगा। इसके बाद में टू थ्री हो गया, अब थ्री वन लिया जाता है तो थ्री वन कैसे करेंगे, थ्री मतलब तीसरी पंक्ति और पहला स्तंभ बंद करेंगे, दो एक कम दो प्लस का दो प्लस का दो हो जाएगा और एक तिया तीन माइनस का तीन हो गया, ठीक है। और निशान यहाँ पर बदलेगा नहीं क्योंकि तीन एक चार हो जाएगा तो इसलिए निशान नहीं बदलेगा, यहाँ पर माइनस वन होगा। इसके बाद में ए थ्री टू की बात करें तो ए थ्री टू भैया कैसे करेंगे, तो तीसरी पंक्ति और दूसरा स्तंभ करेंगे तो माइनस वन और थ्री का मल्टीप्लाई माइनस का थ्री, इसका देखिए चिन्ह भी बदल जाएगा तो माइनस बाहर लगा लीजिए, माइनस का वन और थ्री का मल्टीप्लाई माइनस का थ्री और माइनस का टू और थ्री का मल्टीप्लाई सिक्स होगा तो ये माइनस का प्लस का नाइन बन जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार अब थ्री थ्री की बात करें आप, ठीक है, थ्री थ्री की बात करें तो थ्री तीसरी पंक्ति तीसरा स्तंभ, इसका निशान तो बदलना नहीं है और बस एक तिया तीन, दो दुना चार, एक तिया तीन और माइनस माइनस प्लस दो दुना चार हो जाएगा, ये बन गया सात, ठीक है। तो इस तरह से हमने सारे इसके साखंडज ज्ञात कर लिए हैं, A one one, A one two, A one three, A A two one, A two two, A two three, A three one, A three two और ए थ्री थ्री, ठीक है। इस तरह से आप कोई भी क्वेश्चन हो आपको यही सारे सहखंडज ज्ञात करने हैं। इसके बाद में आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए, आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले एक आव्यूह तैयार करना है और वो आव्यूह कैसे तैयार करेंगे, जिससे हम एडजॉइंट ऑफ ए बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Adjoint of A. Adjoint of A कैसे तैयार करते हैं, ध्यान से देखिएगा। एडजॉइंट ऑफ ए कैसे तैयार किया जाता है, तो सहखंडजों का जो आव्यूह होता है, सहखंडजों का आव्यूह माइनस एक, माइनस आठ, माइनस दस, ये जो वैल्यू निकल के आए इनको इस क्रम में लिखिए, ठीक है। माइनस एक, माइनस आठ और माइनस दस, ठीक है। इसी प्रकार फिर तीन के बाद फिर नीचे आ जाएंगे, माइनस फाइव, माइनस सिक्स और वन, माइनस फाइव, माइनस सिक्स और वन। इसके बाद में क्या है, माइनस वन, नाइन और सेवन, माइनस वन, नाइन और सेवन। ये हमारा सहखंडज का आव्यूह बना और इसका अगर डैश निकाल दे, डैश मतलब परिवर्त आव्यूह निकालें तो उसी को हम एडजॉइंट ऑफ ए बोलेंगे, ठीक है। तो ए का एडजॉइंट कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले आप उसका सहखंडज ज्ञात करेंगे, सहखंडज के आव्यूह से जो भी आव्यूह बनेगा उसका आपको परिवर्त आव्यूह निकालना है। परिवर्त आव्यूह का मतलब है पंक्ति को स्तंभ में और स्तंभ को पंक्ति में बदलना है। तो निकालते हैं जरा हम यहाँ पर आपके सामने, यहाँ पर हम क्या करेंगे, एडजॉइंट ऑफ ए का वैल्यू क्या होगा, adjoint of A equal to क्या बन जाएगा भाई, ध्यान से देखिएगा, माइनस वन, माइनस एट और टेन जो इस क्रम में लिखे थे उनको हम इस ऑर्डर में लिख देंगे, माइनस वन, माइनस एट और माइनस टेन। इसके बाद में minus five, minus six, one, minus five, minus six और वन। इसके बाद में माइनस वन, नाइन और सेवन, माइनस वन, नाइन और सेवन, ठीक है। एडजॉइंट ऑफ ए जैसे ही निकल के आता है तो एडजॉइंट ऑफ ए को अगर मैं ए के मैग्नीट्यूड से भाग करूंगा तो क्या निकल के आएगा, हमेशा हमेशा वो उसका इनवर्स निकल के आएगा। मतलब है अगर मैं ए इनवर्स की बात करूं तो ए इनवर्स क्या होगा, मैग्नीट्यूड ऑफ ए को भाग दे से भाग दे देना है किसको, एडजॉइंट ऑफ ए को, ठीक है। ये हमारा ए इनवर्स के लिए फॉर्मूला है। तो हम क्या करेंगे, A inverse equal to one upon magnitude of A कितना था, माइनस का सेवनटीन, और एडजॉइंट ऑफ ए का जो वैल्यू है वो रख दीजिए आप minus one, minus five, minus one, minus eight, minus six, nine, minus ten, one and seven, ठीक है। एडजॉइंट ऑफ ए हमने निकाला, ए इनवर्स निकाल लिया है। इसके बाद में आपको क्या करना है, ठीक है, यहां पर आपको सबसे मेन चीज जो ध्यान देना है, आप यहां पर एडजॉइंट निकालते समय गलती कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि एडजॉइंट निकालेंगे तो आपको सबसे पहले इस क्रम में लिखना है, इस क्रम में इनको इस ऑर्डर में जो लिखे हैं minus one, minus minus ten, तो इनको इस क्रम में लिखना है। इसके बाद में उसका परिवर्त आव्यूह निकालना है। जब आप परिवर्त आव्यूह निकालेंगे तो वो उसे हम एडजॉइंट ऑफ ए बोलेंगे, ठीक है।
तो एडजॉइंट ऑफ ए निकाला, फिर ए इनवर्स का फॉर्मूला लगाया, one upon magnitude of A into adjoint of A, फिर ए इनवर्स बराबर हमने निकाल लिया। अब ये ए इनवर्स हमने निकाल लिया है, जब ए इनवर्स निकल आया तो अब हम उसका अगर बी के साथ गुणा कर देंगे तो एक्स निकल आएगा। तो हम कह सकते हैं अगर हमें एक्स निकालना है, ये सूत्र है एक्स बराबर में क्या होता है ए इनवर्स बी, तो एक्स का मतलब है एक्स वाई जेड। एक्स का मतलब क्या है भाई, एक्स का मतलब है X Y Z. A inverse, A inverse का मतलब क्या है, तो हमारे पास ये वैल्यू दिया है वन अपान माइनस सेवेंटीन और साथ ही में है minus one, minus five, minus one, minus eight, minus six, nine, minus ten, one and seven, ठीक है। और इनटू में बी, तो बी क्या है भाई, तो बी का मतलब हमें पता है कि बी जो है हमारा, सॉरी ये है एट वन फोर, तो यहाँ पर लिख देंगे एट वन एंड फोर, ठीक है, बी लिख लिया। अब आपको क्या करना है, इनका मल्टीप्लाई कर लेना है। मल्टीप्लाई करते हैं, कैसे करते हैं आपको पता होगा, X Y Z equal to minus का वन अपान सेवेंटीन ऐसे रखेंगे, इनका मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब पहली पंक्ति के इस पूरे स्तंभ से गुणा करें, माइनस वन की आठ से, माइनस पाँच की एक से, माइनस एक की चार से, इस तरह से गुणा करेंगे। तो माइनस एक का आठ से गुणा माइनस आठ, माइनस पाँच का एक के साथ गुणा माइनस पाँच, और एक का चार के साथ गुणा माइनस चार। ओके, ये हो गया। इसके बाद में अब आपको क्या करना है, माइनस आठ और आठ की गुणा आठ वट चौंसठ हो जाएगा भाई, माइनस छः और एक की गुणा माइनस का छः, सात और सॉरी नौ और चार की गुणा नौ चौक छत्तीस हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में माइनस टेन और आठ की गुणा माइनस अस्सी हो जाएगा भाई, एक और एक की गुणा एक हो जाएगा, सात और चार की गुणा सात चौक अट्ठाईस हो जाएगा। तो इस तरह से हमने गुणा कर लिया। इसके बाद में हम लिखेंगे यहाँ पर X Y Z equal to minus एक बटे सत्रह और इनको जोड़ करके आप लिख दीजिए। जोड़ करके लिखेंगे कैसे, माइनस आठ माइनस पाँच और माइनस चार, अगर आप जोड़ेंगे तो माइनस का सत्रह हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार चौंसठ और छः जोड़ेंगे तो बहत्तर, और बहत्तर से छत्तीस घटाएंगे तो कितना आएगा, बहत्तर से छत्तीस घटाएंगे, छत्तीस दुना बहत्तर ना, सॉरी नहीं सॉरी सत्तर होगा, चौंसठ छः कितना हो जाएगा सत्तर, और सत्तर से छत्तीस घटाएंगे तो हो जाएगा चौंतीस, कितना हो जाएगा चौंतीस, तो माइनस का चौंतीस हो जाएगा। अस्सी, अस्सी से आप उनतीस घटाइए तो कितना हो जाएगा, अस्सी से उनतीस घटाएंगे आप तो हो जाएगा इक्यावन, माइनस का इक्यावन, ठीक है। तो इस तरह से देखा आपने ये। अब इसके बाद में आपको करना क्या है, अब आपको क्या करना, ध्यान से देखिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक्स वाई जेड का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर बटे में सत्रह है, माइनस एक बटे सत्रह, तो माइनस एक बटे सत्रह से मतलब इनकी गुणा कर देंगे सबके साथ में, या फिर हम कह सकते हैं सत्रह से सबको भाग कर दीजिए, और माइनस तो है, माइनस अंदर जाएगा तो प्लस बन जाएगा, माइनस माइनस प्लस सत्रह बटे सत्रह, सत्रह बटे सत्रह क्या हो जाएगा एक, फिर माइनस माइनस प्लस चौंतीस बटे सत्रह क्या हो जाएगा दो, फिर माइनस माइनस प्लस इक्यावन बटे सत्रह क्या हो जाएगा, तीन, सत्रह तिया इक्यावन, ठीक है। तो इस तरह से हम देख पा रहे हैं कि x का वैल्यू हमारा एक निकल के आया, y का वैल्यू हमारा क्या निकला, दो निकला, और z का वैल्यू क्या निकला है, तो z का वैल्यू तीन निकला है। इस तरह से हमने इस इक्वेशन को सॉल्व कर लिया है, ठीक है। इसी तरह से आप सारे इक्वेशन इस प्रकार के सॉल्व कर सकते हैं। फिर सेम यही फंडा होता है, कुछ नहीं, आराम से इनको सॉल्व कर सकते हैं। बस आपको थोड़ा दिमाग कहाँ पे लगाना है, आपको ये जो मैग्नीट्यूड है इसको ध्यान से निकालना है, ठीक है। साथ ही साथ में आप और कहाँ पर गलती कर सकते हैं तो ये ध्यान रखना, ए वन वन करेंगे, जहाँ पर ऐड करके धनात्मक जो सम होगा वहाँ पर चिन्ह नहीं बदलना है, और जहाँ पर विषम होगा वहाँ पर चिन्ह जरूर बदल देना है, ठीक है। उससे पहले माइनस आप लगा लें तो चिन्ह बदल जाएगा, ठीक है। इसके बाद में A inverse A adjoint of A कैसे निकालेंगे, तो एडजॉइंट ऑफ ए इन साखंडस से जो भी अवयव बनेगा उसका परिवर्त अवयव निकालेंगे तो एडजॉइंट ऑफ ए निकल आएगा। एडजॉइंट ऑफ ए निकालने के बाद ए इनवर्स निकालते हैं तो एडजॉइंट ऑफ ए को मैग्नीट्यूड ऑफ ए से भाग कर देते हैं तो हमारा निकल आता है ए इनवर्स। अब ए इनवर्स की बी के साथ गुणा करेंगे तो एक्स निकल आएगा, और आराम से हम लोगों ने करके आपको दिखाया भी है, आप लोग कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको यह समझ में आ गया होगा। अगर नहीं एक बार में समझ में आया तो दोबारा इससे फिर एक बार इस वीडियो को देख लीजिएगा, अच्छे से समझ में आ जाएगा। और आपको एक काम करना है, आपको करना क्या है, अभी मैं कुछ क्वेश्चन देने वाला हूं और इनकी प्रैक्टिस आप अपने आप ज़रूर कर लें, ठीक है। अगर आप तीन चार क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अपने आप कर लेते हैं, ठीक है, एक बार में आपसे अगर क्वेश्चन सॉल्व होने लगता है, आप इस क्वेश्चन को पाँच से छः मिनट के अंदर अगर सॉल्व कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है। और अगर सॉल्व कर लेंगे, अगर दस मिनट लग जाता है तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन कोशिश करिए सात आठ मिनट में या छः से सात आठ मिनट में आप इसे सॉल्व कर पाए। आठ नंबर आपके हंड्रेड परसेंट गारंटेड पक्के हैं, आप टेंशन ना लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको ऐसे क्वेश्चंस को अपने आप जरूर सॉल्व करना है, और मैं कुछ क्वेश्चंस दे रहा हूं, इनको सॉल्व करिएगा, आप कमेंट में इनका आंसर मुझे जरूर बताइएगा, ठीक है। तो मैं देता हूं आपको कुछ क्वेश्चंस जिन्हें आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो भाई ले लीजिएगा, ठीक है। और फिर मैं आपको क्वेश्चन देता हूं, आप अपने आप इन्हें सॉल्व करिएगा, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन है अगला जो आपके लिए मैं दे रहा हूं, मेरे पास लिखा हुआ है, देखिएगा। दूसरा क्वेश्चन क्या है, x plus y plus z equal to three है, ठीक है। X plus two y plus three z equal to four दिया गया है, और x plus four y plus nine z equal to six दिया गया है, ठीक है। और इसको आपको अवयव विधि से हल करने हैं। इसका जो आंसर है वो भी मैं आपको बता देता हूं, x equal to टू आएगा, y इक्वल टू वन आएगा और z इक्वल टू कितना आएगा वो आप लोग हमें बताएंगे कमेंट करके, आ, मैं नहीं बताने वाला, ठीक है। अब आप लोग लगाएंगे तभी आपको पता चलेगा, तो निकालिए और बताइएगा मुझे, ठीक है। इसके बाद में तीसरा क्वेश्चन देता हूं मैं आपको, ठीक है। दिया गया है x plus y plus z equal to six, ठीक है। इसके बाद में x minus y plus z equal to two है और two x, two x plus y minus z equal to one है, ठीक है। तो इसका आंसर मैं आपको बता रहा हूं, x का वैल्यू आप हमें बताना, y का वैल्यू दो है और z का वैल्यू तीन है, ठीक है। x का वैल्यू आप लोग निकाल करके बताएंगे, ठीक है, जरूर कमेंट करके बताएंगे। क्वेश्चन नंबर दो का आंसर क्या है कमेंट करके बताइएगा, z का वैल्यू, और क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर क्या है, z का वैल्यू आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। और मैं आपको क्वेश्चन दे देता हूं, इसको मिटा देता हूं, ठीक है, क्योंकि ये आप सॉल्व कर ही चुके हैं। इसके बाद में एक और क्वेश्चन है, दिया गया है x plus y plus z equal to दिया गया है थ्री, ठीक है, x plus two y plus z equal to है फोर, और इसके बाद में x plus y plus two z equal to है फाइव। इसका आंसर आपको पूरा बताना है, x का वैल्यू क्या है, y का वैल्यू क्या है, z का वैल्यू क्या है। अच्छा एक बात याद रखिएगा, इसका जो आंसर आएगा x का वैल्यू, y का वैल्यू, z का वैल्यू बड़ा खतरनाक टाइप में आ रहा हो, तो आप टेंशन ना लेना, वो गलत नहीं होगा, आपका सही होगा। अपान में सबके सेवन आएगा, ठीक है। x का जो आंसर आएगा, x y z का वैल्यू, वो अच्छा नहीं आपको लगेगा, जैसे इसमें दे दिया है ए दो और तीन जेड के सरल सरल मान आ रहे हैं, ठीक है, इसमें सरल मान नहीं आएगा, तो आप जो भी आए उनको कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। मैं इसमें आंसर आपको नहीं बता रहा हूं। इसके बाद में एक और क्वेश्चन मैं आपको दे देता हूं, दिया गया है थ्री एक्स माइनस का टू वाई प्लस का थ्री जेड इक्वल टू कितना है, आठ है, ठीक है। इसके बाद में है two x plus y minus का जेड इक्वल टू वन है और फोर एक्स माइनस का थ्री वाई और प्लस का to Z equal to four है, ठीक है। तो इनका भी आंसर आप लोग बताओगे मुझे कमेंट में। हम x का वैल्यू बता देते हैं एक, y का वैल्यू दो और z का वैल्यू क्या है वो आप लोग बताएंगे, ठीक है। तो ये चार क्वेश्चन आपको मैंने दिए हैं, अगर आप इन चार क्वेश्चंस को कर लेंगे तो यकीन मानो भाई आठ नंबर आपके कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो आठ नंबर तो आप इनको आसानी से पा लेंगे अगर इतनी प्रैक्टिस कर लेंगे। इसके बाद में मैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके सामने लाता रहूंगा आगे, ठीक है। तैयारी करते रहिए धमाकेदार और पढ़ाई करते रहिए अपनी, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले क्वेश्चन, अगले टाइप के क्वेश्चन के साथ में। तब तक के बाय बाय और पढ़ाई करते रहिए।